नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन संक्रमण के सात नए मामले सामने आए हैं। आंकड़ों में इजाफा देख मुंबई पुलिस ने 11 और 12 दिसंबर को महानगर में रैली, मोर्चा और सभी तरह के जुलूस पर रोक लगा दी है। इसी बीच मंत्री मलिक ने इशारों में जल्द ही अपने घर पर केंद्रीय जांच एजेंसी के आने वाली की संभावना जताई है। ट्विटर पर लिखा कि सुना है मेरे घर में आज या कल सरकारी मेहमान आने वाले हैं, हम उनका स्वागत करते हैं। वहीं रत्नागिरी के चिपलून में नगर परिषद भवन की दूसरी मंजिल पर एक पिता और अपने दो बच्चों के साथ चढ़ गया और ऑफिस की बालकनी से छलांग लगा सुसाइड का प्रयास किया। उधर पिंपरी चिंचवड़ में शिवसेना जिला संपर्क के प्रमुख एवं पूर्व मंत्री सचिन आहिर ने कहा कि अब शिवसेना का मुख्य उद्देश्य आगामी मनपा चुनाव में यहां से भाजपा को सत्ता से उखाड़ फेंकना है। इसके अलावा पिंपरी चिंचवड़ में ही पुलिस ने हाईटेक चोर को अरेस्ट किया है। वह ऐप के जरिए ज्वेलरी शॉप्स ओनर्स को ठगी का शिकार बनाता था। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
देश में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मरीज तेजी से बढ़ रहे हैं। अब तक 32 केस सामने आ चुके हैं। सबसे ज्यादा केस महाराष्ट्र में मिल रहे हैं। एक आधिकारिक विज्ञप्ति में कहा कि पुणे जिले में साढ़े तीन वर्षीय बच्ची समेत महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन स्वरूप के सात नए मामले सामने आए हैं। यह बच्ची कोविड 19 के इस नए स्वरूप से संक्रमित देश की सबसे कम उम्र की मरीज हो सकती है। सात नए मामलों में से चार पुणे जिले से है और ये सभी भारतीय मूल की नाइजीरिया से आई तीन महिलाओं के संपर्क में आए थे, जिनमें पहले इस संक्रमण की पुष्टि हुई थी। अब मुंबई पुलिस ने 11 और 12 दिसंबर को सीआरपीसी की 144 लागू करने का फैसला किया है। इस दौरान महानगर में रैली, मोर्चा और सभी तरह के जुलूस पर रोक लगा दी गई है। अकेले महाराष्ट्र में अब तक सतारह मामलों की पुष्टि हुई है। एक अधिकारी ने बताया कि पुलिस आयुक्त की ओर से जारी आदेश शनिवार और रविवार को 48 घंटों तक लागू रहेगा। उधर भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद के अनुसार मेडिकल लिहाज से देखें तो ओमिक्रॉन अभी तक हेल्थ सिस्टम पर बोझ नहीं डाल रहा है, लेकिन सतर्कता बनाए रखनी होगी। विश्व स्वास्थ्य संगठन भी इस बात पर चिंता जता चुका है कि टीकाकरण दर में वृद्धि के साथ विश्व स्तर पर पब्लिक हेल्थ और सामाजिक उपायों का पालन कम हो रहा है।
मंत्री नवाब मलिक ने एनसीबी के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े के पिता ज्ञानदेव वानखेड़े की ओर से दायर मानहानि के मुकदमे में मुंबई हाईकोर्ट से बिना शर्त माफी मांगी है। बता दें कि ज्ञानदेव की ओर से हाईकोर्ट में मुकदमा दायर किया गया है। इसमें उन्होंने आरोप लगाया है कि मलिक उनके परिवार के खिलाफ अपमानजनक और मानहानिकारक बयान दे रहे हैं, इसलिए मलिक पर उनके परिवार के सदस्यों के खिलाफ बोलने पर रोक लगाई जाए और क्षतिपूर्ति के रूप में सवा करोड़ रुपए दिलाए जाए। इस पर न्यायमूर्ति एस जे कातवाला और न्यायमूर्ति मिलिंद जाधव की खंडपीठ के सामने सुनवाई के दौरान मलिक ने कोर्ट को आश्वासन दिया था कि वह सुनवाई के दौरान वानखेड़े के परिवारों के सदस्यों के खिलाफ बयान नहीं देंगे। फिर भी उन्होंने जहर उगला। अब मंत्री मलिक ने इशारों में जल्द ही अपने घर पर केंद्रीय जांच एजेंसीज के आने की संभावना जताई है। शनिवार को मंत्री ने ट्विटर पर एक पोस्ट लिखी है कि सुना है मेरे घर में आज या कल सरकारी मेहमान आने वाले हैं, हम उनका स्वागत करते हैं, हमें उनसे डरना नहीं है बल्कि लड़ना है। गांधी गोरों से लड़ते और हमें चोरों से लड़ना है। बता दें कि मलिक इससे पहले भी कई बार केंद्र पर सरकारी जांच एजेंसीज के दुरुपयोग का आरोप लगा चुके हैं। महाराष्ट्र के रत्नागिरी के चिपलून में नगर परिषद भवन की दूसरी मंजिल पर एक पिता और अपने दो बच्चों के साथ चढ़ गया और ऑफिस की बालकनी से छलांग लगा सुसाइड का प्रयास किया। हालांकि ऑफिस के कर्मचारियों को इसकी भनक लग गई और दोनों बच्चों को बचा लिया गया। ऊंचाई से गिरने से पिता के पैर और हाथों में चोटें आ गई। शख्स का नाम नरेश नलवाड़े है। दरअसल नरेश शनिवार सुबह अचानक अपने दो बच्चों के साथ चिपलून नगर परिषद कार्यालय पहुंचा और वहां कुछ कर्मचारियों के साथ उसकी बहस हो गई। इसके बाद वह सीधे दूसरी मंजिल पर बनी बालकनी पर जाकर खड़ा हो गया और कुछ लोगों को आता देख छलांग लगा दी। मौके पर मौजूद कुछ कर्मचारियों ने बताया कि शख्स अपने बच्चे को भी नीचे फेंकने वाला था, मगर नगर निगम के सुरक्षा गार्डों ने समय पर बच्चों को पकड़ लिया और उनकी जान बच गई। ऑफिस के कुछ लोगों ने हंगामा देख नीचे खड़े होकर आरोपी को तिरपाल के सहारे रोकने का प्रयास भी किया। घटना की सूचना मिलते ही चिपलून पुलिस मौके पर पहुंची और नगर सुरक्षा गार्डों ने नरेश को पुलिस के हवाले कर दिया। जांच में सामने आया है कि घरेलू विवाद के चलते नरेश मानसिक रूप से परेशान चल रहा था और निगम कर्मचारियों के साथ हुई बहस के बाद आपा खो बैठा।
पिंपरी चिंचवड़ में शिवसेना जिला संपर्क के प्रमुख एवं पूर्व मंत्री सचिन अहिर ने कहा कि अब शिवसेना का मुख्य उद्देश्य आगामी मनपा चुनाव में यहां से भाजपा को सत्ता को उखाड़ फेंकना है। उन्होंने कहा कि भाजपा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, तत्कालीन मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस का चेहरा छिपाकर पिंपरी चिंचवड़ मनपा चुनाव में वोट मांगा था, मगर सत्ता में आते ही अपना असली चेहरा सामने ला दिया। पिछले पांच सालों में भ्रष्टाचार चरम पर पहुंच गया है। उन्होंने न केवल जनता को गुमराह किया बल्कि धोखा भी दिया। उन्होंने याद दिलाया कि शिवसेना के पास महानगर की समस्याओं को हल करने, विकास करने की ताकत है। शिवसेना नेतृत्व में बढ़ते शहरीकरण और शहरीकरण को उचित तरीके से संभालने की क्षमता है। आगामी चुनाव में भी इसी मुद्दे को प्रभावी ढंग से उठाया जाएगा। मुंबई की तर्ज पर पिंपरी चिंचवड़ को विकसित करने की क्षमता सिर्फ शिवसेना में है। यह पिंपरी चिंचवड़करों को दिखा देंगे। पिंपरी चिंचवड़कर ने कांग्रेस, राष्ट्रवादी और भाजपा को मौका दिया, अब शिवसेना को मौका दे। पिंपरी चिंचवड़ में भी मुंबई जैसी बुनियादी सुविधाएं मुहैया कराई जाएंगी। उन्होंने यह भी कहा कि हम नदी पुनर्जीवन परियोजनाओं, शहरी विकास योजनाओं और अमृत योजनाओं के माध्यम से शहर का चेहरा बदल कर दिखाएंगे। उन्होंने पिंपरी चिंचवड़ को उसी गति से विकसित करने का भी वादा किया जिस गति से मुंबई ठाणे ने शिवसेना के नेतृत्व में विकसित किया। लोगों का शिवसेना पर अटूट विश्वास है। महाराष्ट्र के पिंपरी चिंचवड़ पुलिस ने हाईटेक चोर को अरेस्ट किया है। वह ऐप के जरिए ज्वेलरी शॉप ओनर्स को ठगी का शिकार बनाता था। वह ज्वेलरी खरीदने के बाद ऑनलाइन पेमेंट करता था। फोन डिस्प्ले में पेमेंट ट्रांसफर नजर आता था, लेकिन पैसे शॉप ओनर या ज्वेलरी मालिकों के अकाउंट में नहीं पहुंचते थे। किसी को शक न हो इसलिए वह पैसे ट्रांसफर करने का स्क्रीनशॉट भी शेयर कर देता था। 22 वर्षीय युवक का नाम निखिल सुधीर जैन है। वह औरंगाबाद के लासुर इलाके का रहने वाला है। निखिल पुणे के सिंहगढ़ कॉलेज में बीटेक का थर्ड ईयर छात्र है। पुलिस ने उसे पुणे से सटे उंडरी इलाके से पकड़ा है। यहाँ यह किराए के घर में रहता था। पुलिस के अनुसार पढ़ने में तेज तर्रार निखिल अपने क्रेडिट कार्ड का जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल करता था, जिस वजह से उस पर काफी कर्ज चढ़ चुका था। उसे चुकाने के लिए ही उसने फेक पेमेंट ऐप का इस्तेमाल किया था। इस ऐप की जानकारी उसे यूट्यूब से मिली थी। इस तरह के ऐप से फर्जी ट्रांजैक्शन किए जाते हैं, यानी देखने में ऐसा लगता है कि पैसे ट्रांसफर हो गए, लेकिन वह अकाउंट में नहीं पहुंचते थे। आरोपी निखिल ने भी यही तरीका अपनाया और कई ज्वेलरी मालिकों से लाखों के गहने खरीदे। एक ज्वेलरी शॉप के मालिक की शिकायत के बाद पुलिस ने इस मामले में जांच शुरू की और सीसीटीवी फुटेज की मदद से आरोपी को पकड़ा। निखिल ने अपना गुनाह कबूल कर लिया है।
सीडीएस बिपिन रावत की वीरगति का लाइव वीडियो बनाने के बाद प्रतिक्रियाओं से आहत केरल के मलयाली फिल्मों के निर्देशक अली अकबर ने मुस्लिम धर्म छोड़ने का ऐलान किया है और कहा है कि वह जल्द ही अपनी पत्नी के साथ हिंदू धर्म अपना लेंगे। वहीं टिकरी बॉर्डर से आंदोलन समेटकर घर लौट रहे पंजाब के किसानों के साथ हरियाणा के हिसार में हादसा हो गया। इस हादसे में पंजाब के मुक्तसर साहिब निवासी किसान सुखविंदर सिंह की मौके पर ही मौत हो गई। तो गोवा के दौरे पर पहुंची कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी को लेकर कलाकारों के साथ डांस कर विवादों में घिर गई है। उधर तेजस्वी यादव की गुपचुप शादी पर पूर्व सांसद और मामा साधु यादव ने कहा कि क्रिश्चियन लड़की से शादी करके तेजस्वी ने समाज के माथे पर कलंक लगाया है। हमारा यदुवंशी समाज इसे स्वीकार नहीं करता। इसी बीच केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने अपनी ही सरकार पर सवाल उठाया है। उन्होंने कहा कि भारत में सिस्टम के कारण अधिकतम परियोजनाओं में देरी हो रही है। देश की इन पांच बड़ी और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
केरल के मलयाली फिल्मों के निर्देशक अली अकबर ने मुस्लिम धर्म छोड़ने का ऐलान किया है और बताया है कि वह जल्द ही हिंदू धर्म को अपनी पत्नी के साथ अपना लेंगे। दरअसल बीते दिनों अली अकबर ने बिपिन रावत की वीरगति का लाइव वीडियो बनाया था, जिस पर कुछ कट्टरपंथी लोगों ने हंसने वाला इमोजी लगाया था और सीडीएस रावत का मजाक उड़ाने की कोशिश की थी। लोगों के इसी रवैये से अली अकबर की भावनाएं आहत हुई। उन्होंने फेसबुक लाइव में आकर इस बारे में बात की। बिपिन रावत को श्रद्धांजलि देते हुए अली अकबर ने कहा, इस बात को कभी स्वीकार नहीं किया जा सकता, इसलिए मैं अपना धर्म छोड़ रहा हूं। बिपिन रावत की मौत की खबर पर हंसने वाले अधिकतर लोग मुस्लिम थे। उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि रावत ने पाकिस्तान और साथ ही कश्मीर के आतंकियों के खिलाफ कड़े कदम उठाए थे। मैं ऐसे धर्म के साथ नहीं जुड़ सकता हूं। अकबर ने कहा कि मुस्लिमों की तरफ से ऐसी हरकत का विरोध इस्लाम के सीनियर नेताओं और धर्मगुरुओं ने भी नहीं किया है। देश के बहादुर बेटे का ऐसा अपमान स्वीकार्य नहीं है। अकबर ने सोशल मीडिया पर वीडियो पोस्ट कर कहा कि उनका धर्म से विश्वास उठ गया है। ऐसे लोगों की मानसिकता पर लानत है जिनकी सोच इतनी ओछी हो सकती है। मेरा ये फैसला उन लोगों को जवाब है जिन्होंने भारत के खिलाफ इमोजी पोस्ट किए थे। टिकरी बॉर्डर से आंदोलन समेट कर घर लौट रहे पंजाब के किसानों के साथ हरियाणा के हिसार में हादसा हो गया। नेशनल हाईवे 9 पर शनिवार अल सुबह करीब सात बजे किसानों की ट्रॉली को गांव टंडूर के पास ट्रक ने टक्कर मार दी। हादसे में पंजाब के मुक्तसर साहिब निवासी किसान सुखविंदर के मौके पर ही मौत हो गई। दरअसल आंदोलन खत्म होने के बाद पंजाब के किसान नेशनल हाईवे 9 से होते हुए पंजाब जा रहे थे। जब किसानों का काफिला हिसार में ढडूर के पास बगला रोड मोड़ के नजदीक पहुंचा तो पीछे से तेज गति से आए एक ट्रक ने ट्रॉली को टक्कर मार दी। ट्रक की टक्कर से ट्रॉली मौके पर ही पलट गई। इसमें मुक्तसर साहिब के किसान सुखविंदर सिंह की मौत हो गई। इलाज के दौरान दूसरे किसान अजय प्रीत की भी मौत हो गई। उनके साथ आए मुक्तसर जिले के आशा बुट्टूर वासी मोगा सिंह ने बताया कि रात को टिकरी बॉर्डर धरने से चले थे। स्वराज ट्रैक्टर के पीछे उन्होंने दो ट्रॉलियां जोड़ी हुई थी। ढंडूर गांव के पास पहुंचे तो पीछे से ट्रक ने पीछे वाली ट्रॉली को टक्कर मार दी। ट्रक की टक्कर से पीछे वाले ट्रॉली का एक्सल टूट गया और ट्रॉली अगली ट्रॉली में घुस गई। इससे अगली ट्रॉली में सोए आठ किसान चोटिल हो गए। ट्रक की जोरदार टक्कर के कारण ट्रैक्टर भी असंतुलित होकर हाईवे किनारे की ग्रिल से जा टकराया। हादसे में एक किसान की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दूसरे की अस्पताल में मौत हो गई। गोवा के दौरे पर पहुंची कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी लोक कलाकारों के साथ डांस कर विवादों में घिर गई है। इस डांस का वीडियो सामने आने के बाद प्रियंका गांधी भाजपा नेताओं के साथ-साथ आम लोगों के निशाने पर आ गई है। इस वीडियो को साझा करते हुए भाजपा आईटी सेल के प्रमुख अमित मालवीय ने प्रियंका गांधी पर तंज कसते हुए लिखा कि छब्बीस ग्यारह के वक्त राहुल गांधी ने भी देर रात तक पार्टी की थी। भाई की तरह प्रियंका गांधी भी उस वक्त गोवा में डांस कर रही है, जब पूरा देश सीडीएस जनरल बिपिन रावत के अंतिम संस्कार के कारण शोक में डूबा हुआ है। क्या कोई बात इससे भी ज्यादा शर्मनाक हो सकती है? भाजपा प्रवक्ता शहजाद जय हिंद ने लिखा, एक तरफ पूरा देश वीरों को खोने का शोक मना रहा है। सीडीएस बिपिन रावत के अंतिम दर्शन के समय पूरे देश की आंखें नम है। दूसरी ओर प्रियंका गांधी हंस रही है, नाच रही है और जश्न मना रही है। वह इस कार्यक्रम को आगे भी बढ़ा सकती थी, लेकिन इन्होंने जानबूझकर ऐसा नहीं किया। भाजपा के मीडिया सलाहकार शलभ मणि त्रिपाठी ने लिखा, राष्ट्रीय क्षति पर जब पूरा देश गमजदा हो, दुखी हो, रो रहा हो, तभी गोवा से आ रही जश्न की ये तस्वीरें दिल को कचोटती है। देश और वीर सेना के लिए आपकी भावनाओं पर शक पैदा करती है। शालिनी तिवारी नाम की यूजर ने लिखा, इस परिवार की मूर्खता का कोई अंत नहीं है। क्या उनकी टीम में भी कोई समझदार नहीं था? लालू प्रसाद यादव के छोटे बेटे तेजस्वी यादव ने दिल्ली में अपनी पुरानी दोस्त रचेल गोडिन्हो के साथ शादी की है। जहां एक ओर लालू परिवार अब भी जश्न के माहौल में डूबा हुआ है, वहीं दूसरी ओर अपने भांजे के फैसले पर पूर्व सांसद और मामा साधु यादव ने ही उंगली उठा दी है। उनका कहना है कि समाज के बाहर की लड़की से शादी करना ठीक नहीं है।
साधु यादव का कहना है कि क्रिश्चियन लड़की से शादी करके तेजस्वी ने समाज के माथे पर कलंक लगाया है। हमारा यदुवंशी समाज इसे स्वीकार नहीं करता। समाज के बाहर की लड़की से शादी करना ठीक नहीं है। भांजा चाहता है कि चुनाव में यादव उसे वोट दे, लेकिन उन्होंने समाज से बाहर जाकर क्रिश्चियन लड़की से शादी की, सब चौपट कर दिया। उसके भाग्य में राजयोग था, लेकिन सब खत्म हो गया। उसके उस लड़की से पुराने संबंध थे। तेजस्वी यादव बिहार में लगातार जातिगत जनगणना की बातें करते हैं, लेकिन उन्होंने समाज से बाहर निकलकर क्रिश्चियन लड़की से शादी करनी है तो उन्हें जातीय जनगणना कराने की क्या जरूरत है। साधु यादव ने कहा कि बिहार पर जब भी कोई मुसीबत आती है तो तेजस्वी दिल्ली भाग जाते हैं। अब इसकी वजह पता चली है। उन्होंने लालू यादव पर हमला करते हुए कहा कि परिवार ने तेजस्वी की शादी को क्यों छुपाया, क्यों दुल्हन का नाम नहीं बताया, इसमें कुछ तो गड़बड़ है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने अपनी ही सरकार पर सवाल उठाया है। उन्होंने कहा कि भारत में सिस्टम के कारण अधिकतम परियोजनाओं में देरी हो रही है। एससीएल इंडिया 2020 सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि मैं किसी के खिलाफ किसी भी प्रकार का आरोप नहीं लगाना चाहता, लेकिन सिस्टम के कारण अधिकतम परियोजनाओं में देरी हो रही है। सरकारी प्रणाली में निर्णय नहीं लेना और निर्णय में देरी करना एक बड़ी समस्या है। हर जगह निर्णय लेने में इतनी देरी होती है जिससे परियोजनाओं की लागत में वृद्धि होती है। उन्होंने कहा कि हम सभी जानते हैं कि निर्माण भारत में रोजगार के अवसर पैदा करने वाले प्रमुख क्षेत्रों में से एक है। कृषि के बाद यह हमारे सकल घरेलू उत्पाद में योगदान के मामले में दूसरे स्थान पर आता है। प्रधानमंत्री मोदी ने मेरी अध्यक्षता में एक समिति नियुक्त की है और अब हम हमेशा देश की बुनियादी ढांचा परियोजनाओं से जुड़े मुद्दों को सुलझाने की कोशिश करते हैं। याद रहे, इलेक्ट्रिक कारों के मुद्दे पर हाल ही में नितिन गडकरी ने कहा था कि वो इलेक्ट्रिक कार निर्माता कंपनियों से बात कर रहे हैं। बातचीत फाइनल राउंड में है और जल्द ही पेट्रोल, डीजल और इलेक्ट्रिक कारों की कीमत भारत में एक समान हो जाएंगी। उन्होंने कहा था कि भारत ईवी क्रांति की ओर बढ़ रहा है, जिसमें 250 स्टार्टअप व्यवसाय लागत प्रभावी ईवी प्रौद्योगिकी के निर्माण में लगे हुए हैं। संभवतः इसे जोड़कर उनके बयान को देखा जा रहा है।
ब्रिटेन की एक अदालत ने भारतीय मूल के 22 साल के छात्र को एक नर्सिंग छात्रा का पीछा करने व धमकी देने का दोषी करार दिया है। उसने 100 पन्नों के एक पत्र में धमकी दी थी। इसी बीच चीन की चाल से श्रीलंकाई सरकार की आंखें खुली है।
अब वह अपनी सुस्त अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए उसने भारत से मदद मांगी है। तो कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट से ब्रिटेन में हाहाकार मचने लगा है। चेतावनी में कहा गया है कि इस महीने के आखिरी तक संक्रमण के मामले 10 लाख तक पहुंच सकते हैं। उधर विकीलीक्स के संस्थापक जूलियन असांजे के प्रत्यर्पण का रास्ता साफ हो गया है। लंदन की हाई कोर्ट ने कहा कि अब उन्हें ब्रिटेन से अमेरिका भेजा जा सकता है। इसके अलावा अवामी वर्कर्स पार्टी के कार्यकर्ता यूसुफ मस्ती खान ने पाकिस्तान की पोल खोलकर रख दी है। मस्ती खान के हवाले से कहा गया है कि उन्नीस में बलूचिस्तान को जबरन पाकिस्तान का हिस्सा बनाया गया था और राष्ट्र प्रांत के लोगों को गुलाम मानता है। मस्ती खान की गिरफ्तारी के बाद लोगों में भारी आक्रोश है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
ब्रिटेन की एक अदालत ने भारतीय मूल के 22 साल के छात्र को एक नर्सिंग छात्रा का पीछा करने का दोषी करार दिया है। छात्रा ऑक्सफोर्ड ब्रुक्स यूनिवर्सिटी में अध्ययनरत है। अदालत ने पाया कि उक्त छात्र साहिल भवनानी पर लगाए गए आरोप सही है तथा इससे छात्रा की भावनाएं आहत हुई है। इस टिप्पणी के साथ ही अदालत ने भवनानी को चार महीने की कैद, दो साल के निलंबन और पाँच साल के प्रतिबंध का आदेश सुनाया। पिछले महीने अदालत में सुनवाई के दौरान पता चला था कि भवनानी ने नर्सिंग छात्रा को दिए गए सौ पन्नों के एक पत्र में धमकी दी थी। पीड़िता ने अपने बयान में कहा है कि इसके बाद वह मुझे छह मिनट के लंबे वॉइस मैसेज भेजने लगा, जिसमें अक्सर कहते सुना जा सकता है कि मैं तुम्हें अपनी पत्नी बनाने जा रहा हूँ, मुझे अपने बच्चे पैदा करने हैं, मुझे उसके साथ रहने दो। पीड़िता ने बार बार स्पष्ट किया था कि उसे किसी भी तरह के रिश्ते में कोई दिलचस्पी नहीं है और भवनानी को चेतावनी दी कि अगर उसने उसे परेशान करना जारी रखा तो वह पुलिस से संपर्क करेगी। बावजूद इसके उसे डर सता रहा था कि भवनानी उसका यौन शोषण कर सकता है। इस मामले में अदालत ने सजा सुनाने के बाद यह भी जोड़ा कि विश्वविद्यालय चाहे तो यह फैसला करे कि क्या इंजीनियरिंग के छात्र को उसके कोर्स से बाहर कर दिया जाए। पढ़ाई और भविष्य को देखते हुए अदालत ने मौका देते हुए मामले को जनवरी 2022 के लिए स्थगित कर दिया। श्रीलंका फिलहाल आर्थिक संकटों और चीन के कर्ज का सामना कर रहा है। पिछले साल की तुलना में इस साल के पहले सात महीने में श्रीलंका के तेल का बिल इकतालीस दशमलव पाँच फीसदी उछलकर दो अरब डॉलर हो गया है। इस बीच चीन गिरती अर्थव्यवस्था के हवाले धीरे धीरे जब वहां पैर जमाने की कोशिश करने लगा तो श्रीलंकाई सरकार की आंखें खुली। इसके बाद अपनी सुस्त अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए अब उसने भारत से मदद मांगी है।
इसी सिलसिले में कुछ दिन पहले श्रीलंका के वित्त मंत्री बासिल राजपक्षे ने भारत की यात्रा की थी। खबर है कि भारत श्रीलंका की मदद के लिए तत्काल आधार पर पैकेज तैयार कर रहा है। खाद्य और स्वास्थ्य सुरक्षा पैकेज में भारत से खाद्य, दवाओं और अन्य आवश्यक वस्तुओं के आयात को कवर करने के लिए एक लाइन ऑफ क्रेडिट के विस्तार की परिकल्पना की गई है। वहीं एनर्जी पैकेज में भारत से ईंधन के आयात को कवर करने और त्रिकोमाली तेल टैंक फार्म के आधुनिकीकरण को कवर करने के लिए एक लाइन ऑफ क्रेडिट भी शामिल होगा। अधिकारियों ने कहा कि श्रीलंका को अपने मौजूदा भुगतान संबंधी मुद्दों को हल करने के लिए एक करेंसी स्वैप की भी पेशकश की गई है। श्रीलंका में विभिन्न क्षेत्रों में भारतीय निवेश को सुविधाजनक बनाने का भी निर्णय लिया गया है, जो विकास और रोजगार के विस्तार में योगदान देगा। कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट से ब्रिटेन में हाहाकार मचने लगा है। अगले दो हफ्तों में इसका और भी ज्यादा भयानक रूप देखने को मिल सकता है। ब्रिटेन की स्वास्थ्य सुरक्षा एजेंसी ने चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि इस महीने के आखिरी तक संक्रमण के मामले 10 लाख तक पहुंच सकते हैं। इस कारण बड़ी संख्या में लोगों के बीच बूस्टर डोज लगवाने की होड़ लगी हुई है। वहीं विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है कि एनएचएस बुकिंग साइट पर गड़बड़ी के चलते क्रिसमस तक कई लोग वैक्सीन नहीं लगवा पाएंगे। इसी बीच वैक्सीन को लेकर एक जांच ने टेंशन बढ़ा दी है, जिसमें एस्ट्राजेनेका वैक्सीन, जिसे भारत में कोविशील्ड के नाम से जाना जा रहा है, कुछ महीनों बाद ओमिक्रॉन के खिलाफ अप्रभावी पाई गई। हालांकि राहत की बात यह है कि वैक्सीन की तीसरी खुराक यानी बूस्टर डोज नए वेरिएंट के खिलाफ छिहत्तर फीसदी तक कारगर साबित हुआ है। वैक्सीन को लेकर सरकारी वैज्ञानिकों ने ब्रिटेन में ओमिक्रॉन के पाँच सौ इक्यासी मामलों की तुलना डेल्टा के छप्पन हजार मामलों से की, ताकि शुरुआती अनुमान लगाया जा सके कि नए वेरिएंट के खिलाफ टीके कितनी अच्छी तरह से रक्षा करते हैं। हमने पाया कि ज्यादातर बुजुर्ग जिन्हें कई महीने पहले एस्ट्राजेनेका की दो खुराकें दी गई थी, उनमें ओमिक्रॉन के खिलाफ लगभग कोई सुरक्षा नहीं पाई गई। विकिलीक्स के संस्थापक जूलियन असांजे के प्रत्यर्पण का रास्ता साफ हो गया है। लंदन की हाई कोर्ट ने कहा है कि अब उन्हें ब्रिटेन से अमेरिका भेजा जा सकता है। बता दें कि इस साल 4 जनवरी को ब्रिटेन की लोअर कोर्ट ने उनके प्रत्यर्पण पर रोक लगा दी थी। उस वक्त कोर्ट ने कहा था कि अगर उन्हें अमेरिका भेजा गया तो वो आत्महत्या कर सकते हैं। इसके बाद अमेरिका ने इस फैसले को हाई कोर्ट में चुनौती दी थी। जूलियन असांजे पर आरोप है कि उन्होंने साल 2010 से 2011 के दौरान अमेरिकी सेना और राजनीतिक दस्तावेजों को प्रकाशित किया। इस बार सुनवाई के दौरान अमेरिका ने अदालत को आश्वासन दिया कि वो असांजे के आत्महत्या के प्रयास के जोखिम को कम करेगा।
दरअसल कई डॉक्टरों ने कहा है कि वो डिप्रेशन से पीड़ित है और अगर उसे प्रत्यार्पित किया जाता है तो वह खुद को मारने की कोशिश कर सकता है। अमेरिका में असांजे को जासूसी अधिनियम और कंप्यूटर धोखाधड़ी अधिनियम के तहत आपराधिक आरोपों का सामना करना पड़ेगा। जासूसी अधिनियम लोगों को राष्ट्रीय सुरक्षा से संबंधित जानकारी प्राप्त करने से रोकता है। दरअसल अमेरिका की दलील है कि ऐसी जानकारियों से उन्हें नुकसान हो सकता है। कोई विदेशी देश इन जानकारियों का फायदा उठा सकते हैं। पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में चल रहे विरोध प्रदर्शन के दौरान सरकारी संस्थानों के खिलाफ बयान देने के आरोप में ग्वादर में पुलिस ने 77 वर्षीय अवामी वर्कर्स पार्टी के कार्यकर्ता यूसुफ मस्ती खान को गिरफ्तार किया है, जो कि एक कैंसर रोगी है। मस्ती खान के खिलाफ दर्ज प्राथमिकी में शिकायतकर्ता ने आरोप लगाया है कि उन्होंने एडब्ल्यूपी कार्यकर्ता को राष्ट्र, सशस्त्र बलों और खुफिया एजेंसियों के खिलाफ भड़काऊ भाषण देते सुना है। शिकायत में मस्ती खान के हवाले से कहा गया है कि उन्नीस में बलूचिस्तान को जबरन पाकिस्तान का हिस्सा बनाया गया था और राष्ट्र प्रांत के लोगों को गुलाम मानता है। मस्ती खान ने आरोप लगाया है कि पाकिस्तान उन्नीस से प्रांत से गैस की चोरी कर रहा है। अब उसकी गिरफ्तारी को लेकर पूरे बलूचिस्तान में गुस्सा है। लोगों ने कहा है कि नागरिकी समाज और प्रगतिशील राजनीति आंदोलनों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। बता दें कि ग्वादर में एक महीने से अधिक समय से विरोध प्रदर्शन चल रहे हैं। प्रदर्शनकारियों ने पीने के पानी तक पहुंच सहित बुनियादी अधिकारों की मांग की है। इसके अलावा भी लोगों की कई मांगे हैं, जिनमें जिवानी से कराची तक तटीय राजमार्ग पर अनावश्यक जांच चौकियों को हटाने, सीमा व्यापार पर प्रतिबंध तत्काल हटाना और अन्य चीजों के अलावा ईरान से खाद्य पदार्थों का परिवहन शामिल है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।